तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और ये जो वीडियो है ना, ये पूरे फिजिक्स के प्रत्येक लेसन का Most V.V.I. Objective से भरा वीडियो है। और आपको बता दें कि इसमें टोटल प्रश्नों की संख्या 50 है, जो पिछले 5 सालों में हर बार पूछने वाले प्रश्नों को हमने इन्वॉल्व किया है, जिसमें से आपको 40 सही करके दिखाना है। अगर आप 40 सही कर दिए ना तो हम समझेंगे कि आपकी तैयारी वाकई जबरदस्त तैयारी है और आप एनुअल एग्जाम के लिए सबसे बेस्ट कैंडिडेट हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है।
तो यहाँ से शुरू होता है आपका फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं। तो प्रकाश के परावर्तन के नियम को आपको बताना है। बताएंगे। पहला ऑप्शन है, ऑप्शन ए में दिया है तीन, ऑप्शन बी में दिया है दो और ऑप्शन सी में दिया है चार और ऑप्शन डी में दिया है छः। तो इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दो, किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है? तो इसका सही उत्तर आप लोग बताएं। इसका सही उत्तर होगा अवतल दर्पण द्वारा वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है। अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, अवतल दर्पण में वस्तु की स्थिति P और F के बीच हो तो प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ बनेगी? पहला ऑप्शन है दर्पण के पीछे, दूसरा है दर्पण के आगे और तीसरा ऑप्शन है C पर और चौथा ऑप्शन है F पर। तो आप इसका सही उत्तर बताएं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, दर्पण के पीछे। जब वस्तु की स्थिति P और F के बीच होता है तो उसका प्रतिबिंब का स्थिति दर्पण के पीछे होता है। तो option A is the right answer. अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है फोर्थ नंबर, अवतल दर्पण में वस्तु की स्थिति F पर हो तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? पहला ऑप्शन है C पर, दूसरा है C और F के बीच और तीसरा है F पर और चौथा है अनंत पर। तो आप बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनंत पर। और ध्यान रखिएगा, जब अवतल दर्पण में वस्तु की स्थिति F पर हो तो प्रतिबिंब अनंत पर बनता है, लेकिन जब वस्तु की स्थिति अनंत पर हो तो उसका प्रतिबिंब F पर बनता है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पाँच, अवतल दर्पण में वस्तु की स्थिति F और C के बीच हो तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? तो पांचवा का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, F पर बनेगा। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छः, उत्तल दर्पण में वस्तु की स्थिति ध्रुव तथा अनंत के बीच हो तो प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी? तो बताइए आप इसका सही उत्तर क्या होगा। दिया गया ऑप्शन है दर्पण के पीछे, ध्रुव तथा F के बीच, दूसरा ऑप्शन है अनंत पर और तीसरा है F पर और चौथा है कि इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, दर्पण के पीछे ध्रुव तथा एफ के बीच। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, उत्तल दर्पण में वस्तु की स्थिति अनंत पर हो तो प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ होगी, बताइए। पहला ऑप्शन है ध्रुव पर, दूसरा है ध्रुव तथा एफ के बीच, तीसरा है एफ पर और चौथा है कोई नहीं। तो सातवां का सही उत्तर होगा एफ पर। Option number C is the right answer. अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, बताएंगे। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है और हर साल इसे पूछा जाता है, तो बताइए इसका सही ऑप्शन क्या होगा। ठीक है, ऑप्शन ए में दिया है समतल दर्पण, ऑप्शन बी में दिया है उत्तल दर्पण, ऑप्शन सी में दिया है अवतल दर्पण, ऑप्शन डी में दिया है एक पतला लेंस। तो आठ का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तल दर्पण। ठीक है, या फिर ऐसे भी सवाल पूछ सकता है कि वाहनों के साइड मिरर के रूप में कौन सा दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो उत्तल दर्पण होगा। अब चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है नौ नंबर प्रश्न, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो इसका सही उत्तर होगा काल्पनिक और सीधा, option B is the right answer. आगे देखते हैं, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। प्रश्न संख्या दस, दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा B is the right answer, अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है दाढ़ी बनाने के लिए। ठीक है, तो अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह, जब प्रकाश की एक किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पूर्व पथ से विचलित हो जाती है, इसे कहते हैं। तो यहाँ पर दिया गया ऑप्शन है, देखिएगा। पहला ऑप्शन है प्रकाश का परावर्तन, सेकंड है प्रकाश का अपवर्तन, तीसरा है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो आप बताइए, यहाँ पर सवाल देख लीजिए एक बार फिर से कि जब प्रकाश की एक किरण जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पूर्व पथ से विचलित हो जाती है, तो इसे क्या कहते हैं? तो बताइए आप इसका। यहाँ पर हम ऑप्शन को भी ला दे रहे हैं, यहाँ पर बताइए ग्यारह नंबर का सही उत्तर क्या होगा। तो ग्यारह नंबर का सही उत्तर होगा option B is the right answer, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ देखिए प्रश्न संख्या बारह, प्रकाश की एक किरण जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती है तब वह अभिलंब से दूर मुड़ जाती है कि सीधा निकल जाती है, कि तीसरा ऑप्शन अभिलंब की दिशा में जाती है, या चौथा है कि अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो बारह नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। ठीक है, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर मुड़ जाती है, लेकिन जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, प्रवेश करती है, तो अभिलंब की ओर नहीं मुड़ती बल्कि अभिलंब से दूर हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ देखिए प्रश्न संख्या तेरह, किसी माध्यम में अपवर्तनांक का मान होता है, तो पहला ऑप्शन दिया है यहाँ पर साइन आई बटा साइन आर, साइन आर बटा साइन आई, और सी में दिया है कि sine i plus sine r, और डी में दिया है sine i into sine r. तो इसका सही उत्तर होगा option A is the right answer, ठीक है ना, साइन आई बटा साइन आर। साइन आई को इंसिडेंट रे कहते हैं, साइन आर को रिफ्लेक्ट रिफ्रैक्टेड रे कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे अगला प्रश्न, ठीक है, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है, ठीक है। तो चौदह नंबर का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, उत्तल लेंस का उपयोग होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या है बारह, सॉरी प्रश्न संख्या है पंद्रह, एक उत्तल लेंस से तीस सीएम की दूरी पर एक वस्तु रखी गई है, लेंस से उतनी ही दूर पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, लेंस की फोकस दूरी क्या होगी। तो यहाँ पर लेंस का फॉर्मूला लगाकर जब आप सॉल्व करेंगे one by V minus one by U equal to one by F पर, तो उसका सही आंसर आएगा पंद्रह सी एम, तो option C is the right answer, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सोलह नंबर, एक अवतल लेंस की फोकस दूरी बीस सी एम है, इसकी क्षमता क्या होगी। तो देखिए जब अवतल लेंस की फोकस दूरी दे दिया है, एफ बराबर बीस सी एम दे दिया है और इसकी क्षमता निकालना है, ठीक है, तो पी बराबर वन बाई एफ से जब आप हल करेंगे तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option D minus five dioptre, ठीक है, क्योंकि लेंस की क्षमता का ऐसा ही मात्रक होता है डायोप्टर। अब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह, ठीक है, प्रश्न संख्या सत्रह में क्या दिया है कि एक लेंस की क्षमता प्लस फाइव डायोप्टर है, यह होगा, तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। बीस सी एम फोकस दूरी का अवतल लेंस होगा कि पाँच पाँच मीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस होगा कि पाँच मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस होगा कि बीस सी एम फोकस दूरी का उत्तल लेंस होगा। तो सीधी सी बात है, अगर प्लस में दिया है तो पहले तो अवतल वाला ऑप्शन कट ही जाएगा, ठीक है, बचा उत्तल का, तो पाँच मीटर फोकस दूरी का तो होगा नहीं, क्योंकि जब आप इसको ले, लेंस की क्षमता अगर आप निकालते हैं, यानी कि P बराबर निकालते हैं वन बाई एफ पर, ठीक है, तो इसको जब आप हल करेंगे तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, ठीक है ना, बीस सी एम फोकस दूरी का उत्तल lens is the right answer, ठीक है। अब आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अट्ठारह, किसी वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र के किस भाग पर बनता है। तो option B is the right answer, retina या दृष्टि पटल पर, ठीक है। अब आगे देखते हैं प्रश्न संख्या उन्नीस। प्रश्न संख्या उन्नीस क्या कह रहा है कि स्पष्ट दृष्टि की दृष्टि की न्यूनतम दूरी, यानी स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी क्या होता है, या ऐसे भी पूछ सकता है स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी में क्या क्या होती है, या मानव की सबसे न्यूनतम दूरी देखने की क्या होती है। तो आप इसका सही उत्तर क्या लगाएंगे। देखिए अक्सर स्टूडेंट लोग गलती करते हैं, ठीक है, कि 25 मीटर और 2.5 cm और 25 cm और 2.5 मीटर दिया रहता है। तो इसमें क्या है कि जैसे ही 25 को माइंड में मेकअप, माइंड में सेट करके जो जाते हैं वो डायरेक्ट जो है ना cm और मीटर में फ़र्क नहीं देख पाते हैं और डायरेक्ट 25 जहाँ देखते हैं वहीं पर लगाकर चले आते हैं। बट यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है 25 cm, यानी option C is the right answer, 25 cm होती है, ठीक है, क्योंकि आपके एनसीईआरटी बुक में यही दिया है। अब देखिए प्रश्न संख्या 20, नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? तो 20 का सही उत्तर आप बताएंगे। 20 का सही उत्तर क्या होगा आप अपने से बताएं। तो 20 का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, निकट दृष्टि दोष, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 21, किस दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है? ठीक है, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया है दीर्घ दृष्टि, निकट दृष्टि, ठीक है, और यहाँ पर आगे और ऑप्शन देखिए दूरदृष्टि की अबिंदुकता, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए क्या ऑप्शन होगा, ऑप्शन ए से लेकर के डी तक ध्यान से देखने के बाद आप बताएं कि ऑप्शन कौन सा सही होगा। तो option C is the right answer, दूरदृष्टि, ठीक है। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या करा। प्रश्न संख्या 22, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? ठीक है, तो इसका सही उत्तर होगा ए, प्रिज्म, ठीक है। अब यहाँ जो अगला प्रश्न दिया है 23 नंबर, वो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा रहता है? तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, 5, दो त्रिभुजाकार और तीन आयतकार पट्टी से बना प्रिज्म होता है, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है 24 नंबर, श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरता है तो जो वर्ण यानी जो रंग सबसे कम विचलित होता है वह क्या, माने वह है क्या, माने कौन सा रंग है, ठीक है। तो ऑप्शन ए में दिया है लाल, सेकंड ऑप्शन में दिया है पीला और तीसरा में दिया बैंगनी और चौथा में दिया हरा। तो बताइए 24 का सही उत्तर क्या होगा? तो 24 का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए, लाल होगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न 25, प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश होता है यानी ऋणात्मक आवेश होता है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा आप बताएंगे। ए बी सी डी ये चारों ऑप्शन को देखने के बाद आप खुद से लगाएं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। तो 25 का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, 1.6 point six into ten to the power minus ninety coulomb, ठीक है। अगला प्रश्न है प्रश्न 26, विद्युत धारा का प्रबलता का एसआई मात्रक क्या होता है? ठीक है, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया एम्पियर, दूसरा ऑप्शन दिया है वोल्ट और तीसरा ऑप्शन में दिया है ओम और चौथा ऑप्शन में दिया है जूल। तो 26 का सही उत्तर बताइए आप। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, एम्पियर होगा। ठीक है, अब अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 27, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या है? तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। Option B is the right answer. ठीक है, अब आगे देखते हैं प्रश्न संख्या 28, विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? तो option D is the right answer, volt होता है। ठीक है, अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न 29, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा का संकेत करता है? तो 29 का ऑप्शन दिया गया है धारा का, कि चुंबकीय क्षेत्र का, कि बल का, कि इनमें से कोई नहीं। तो बताइए 29 का सही उत्तर क्या होगा? तो 29 का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, बल का। ठीक है, अगला प्रश्न 30, चुंबक बनाने के लिए प्राय किस पदार्थ के छड़ का व्यवहार किया जाता है? तो option B is the right answer, नरम लोहा का। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न संख्या 31, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने किया था? ठीक है, तो बताइए इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? पहला ऑप्शन दिया एम्पियर ने, दूसरा है फ्लेमिंग ने, तीसरा है फैराडे ने और चौथा इसमें से कोई नहीं। तो 31 का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, फैराडे ने। ठीक है, अब यहाँ देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 32, विद्युत जनित्र का सिद्धांत आधारित है। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर। ठीक है, अब अगला प्रश्न है 33, हमारे मकानों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह होती है, तो क्या होती है, कितना वोल्ट की होती है, दिष्ट धारा होती है कि प्रत्यावर्ती? तो सबसे पहला कि दिष्ट धारा तो होती नहीं है, तो दिष्ट धारा का ऑप्शन पहले ही कट जाएगा। बात आती है कि हमारे घर में जो बिजली की आपूर्ति होती है वो 12 वोल्ट की प्रत्यावर्ती धारा होती है कि 220 वोल्ट, तो यहाँ पर option D is the right answer, 220 volt पर की प्रत्यावर्ती धारा होती है। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है 34, निम्नलिखित में कौन ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है? तो 34 का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, लकड़ी। ठीक है, क्योंकि देखिए कोयला को जलाने के बाद फिर आपको उससे ऊर्जा की प्राप्ति नहीं हो सकती, पेट्रोलियम को जलाने के बाद फिर उसे ऊर्जा की प्राप्ति नहीं हो सकती, प्राकृतिक गैस को जलाने के बाद फिर उसे ऊर्जा की प्राप्ति नहीं हो, लेकिन लकड़ी को जलाने के बाद फिर एक बार कोयला बनेगा, फिर उस कोयले से आप फिर ऊर्जा की प्राप्ति कर सकते हैं। तो इसलिए आपका जो ऑप्शन बी है यही सही होगा। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है 35, ग्लोबल वार्मिंग के लिए निम्नांकित में कौन सी गैस उत्तरदायी है? नाइट्रोजन की, कार्बन डाइऑक्साइड की, ऑक्सीजन की, अमोनिया। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? तो 35 का सही उत्तर होगा carbon dioxide, B is the right answer. अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि लेंस का सूत्र बताइए क्या होता है। तो लेंस का सूत्र होता है one by V minus one by U equal to one by F. तो ऑप्शन डी में दिया हुआ है, इसलिए option D is the right answer.
अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। सैंतीस नंबर प्रश्न है, किस दर्पण से हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है? तो सैंतीस का सही आंसर होगा उत्तल दर्पण में हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, इसलिए बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या होता है? तो चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक टेस्ला होता है। Option A is the right answer. आगे देखते हैं अगला प्रश्न है थर्टी नाइन, जूल प्रति कूलम कहा जाता है। तो ये आप बताएं कि वोल्ट कहा जाता है कि ओम की एम्पियर की वाट। तो थर्टी नाइन का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, वोल्ट होगा। अगला प्रश्न है चालीस नंबर, समांतर क्रम में जुड़े दो प्रतिरोधकों जिनके प्रतिरोध आर वन तथा आर टू है का समतुल्य प्रतिरोध आर बराबर होता है। तो देखिए जब समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो one by R one plus one by R two करके जब इसको आप सॉल्व करेंगे, ठीक है ना, तो आपका इसका सही उत्तर क्या निकल कर आएगा? तो चालीस का सही उत्तर निकल कर आएगा option C, R one into R two upon R one plus R two होगा। तो C is the right answer. अब आगे देखते हैं इकतालीस नंबर प्रश्न, लघुपतन के समय विद्युत धारा का मान होता है। तो बताइए जब लघुपतन होता है, जब एक तार दूसरे तार से जब आ, सट जाते हैं तो उस समय आ, जो विद्युत धारा का मान होता है वो बहुत कम होता है कि स्थिर रहता है कि बहुत अधिक हो जाता है कि निरंतर बदलता है। तो यहाँ option C is the right answer, बहुत अधिक हो जाता है। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न है बयालीस नंबर, तारों के टिमटिमाने का कारण क्या है? तो वायुमंडलीय अपवर्तन है। Option B is the right answer. अब अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है तैंतालीस, बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो बताइए एसी होता है कि डीसी की ए बी दोनों की कोई नहीं। तो सीधी सी बात है बैटरी से डीसी होता है। ठीक है, तो B is the right answer. अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौवालीस, टिंडल प्रभाव प्रकाश की कौन सी परिघटना को प्रदर्शित करता है? तो बताइए पहला ऑप्शन दिया है प्रकाश का परावर्तन, दूसरा है प्रकाश का अपवर्तन, तीसरा है प्रकाश का विक्षेपण और चौथा दिया है प्रकाश का प्रकीर्णन। तो बताइए आप इसमें सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, प्रकाश का प्रकीर्णन यानी स्कैटरिंग ऑफ लाइट। ठीक है, अब अगला प्रश्न है पैंतालीस नंबर, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो बताइए यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, पैंतालीस का सही उत्तर होगा option C, three into ten to the power eight metre प्रति सेकेंड। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है छियालीस, कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहा जाता है? ठीक है, तो यहाँ पर सही उत्तर क्या होगा आप बताएं। छियालीस का सही उत्तर होगा अवतल लेंस। अवतल लेंस को अपसारी और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर option A is the right answer, क्योंकि अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहा जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सैंतालीस, पुतली के साइज में कौन सॉरी, पुतली के साइज को कौन नियंत्रित करता है, ठीक है ना। तो पहला ऑप्शन दिया है पक्षमाभी, दूसरा है परितारिका, कि तीसरा है नेत्र लेंस, कि चौथा है रेटिना। तो बताइए इनमें से चारों में से कौन सही उत्तर होगा। तो सैंतालीस का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, परितारिका जो है ना पुतली के साइज को नियंत्रित करता है। और यहाँ अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 48, निम्नलिखित में से कौन उत्तल दर्पण की फोकस दूरी है जिसकी वक्रता त्रिज्या 32 है। तो वक्रता त्रिज्या की आधे होती है फोकस दूरी, इसलिए उत्तल दर्पण है। तो हमारा सही ऑप्शन क्या होगा आप देख लीजिए। तो 48 का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, प्लस सोलह सी एम, ठीक है। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है उनचास, भारत में उत्पादित प्रत्यावर्ती विद्युत धारा की आवृत्ति होती है, बताइए। 50 हर्ट्ज की 60 हर्ट्ज की 70 हर्ट्ज की 80 हर्ट्ज। तो दिए गए ऑप्शन में आप सही बताइए कि इसका सही उत्तर क्या होगा। तो उनचास का होगा ए, 50 हर्ट्ज, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए 50, ठीक है ना, और ये अंतिम प्रश्न है, लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है। तो बताइए सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, मुख्य फोकस की संख्या 2 होती है।
तो देखा ना आपने कितना जबरदस्त और मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो कि आपके एनुअल एग्जाम में इसमें से लगभग आने की चांसेस हैं। तो बने रहिए फिर इसी तरीके से। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।